तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो। अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि एक rectangular coil है। तो चलो एक rectangular coil यहाँ से ले लेते हैं और इस कॉयल को देखोगे, एक rectangular coil है जिसमें ट्वेंटी टर्न्स है। इसमें नंबर ऑफ टर्न्स जो है, नंबर ऑफ टर्न्स इसमें ट्वेंटी है and area of cross section, इसका एरिया ऑफ cross-section यहाँ से ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है सेंटीमीटर स्क्वायर। रेजिस्टेंस भी इसका दिया हुआ है आ, अपना यहाँ से hundred ohm. If the magnetic field is perpendicular to plane of the coil, अब जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे एग्जिस्ट हो रही है वो इस कॉयल के प्लेन के परपेंडिकुलर है और rectangular है तो एरिया वेक्टर भी इधर ही होगा। तो इन दोनों वेक्टर के बीच का जो एंगल जनरेट हो जाएगा थीटा ज़ीरो। अब कहता है मैग्नेटिक फील्ड ये जो है वो वेरिएबल है, चेंज हो रही है with respect to time d B over d t that is one thousand tesla per second, ठीक है ना। ये इतने tesla per second magnetic field change हो रही है तो इंड्यूस करंट। तो ऐसे जो ये कॉयल बना हुआ है, ये जो कॉयल है, ठीक है ना, ये जो कॉयल बना हुआ है, ये कॉयल ऐसा कुछ, तो इस कॉयल में हमें करंट कितना फ्लो होगा, ठीक है ना। तो इस कॉयल में कितनी करंट फ्लो होगी, तो जो इस कॉयल में करंट फ्लो होगी उस करंट की हमें कैलकुलेशन करंट करनी है। ऐसे फ्लो होगी मान लो, ठीक है ना, तो इसमें ऐसे कॉयल में करंट फ्लो होगी, तो उस करंट की अगर मैं कैलकुलेशन करूं तो सबसे पहले देखो करंट की कैलकुलेशन करनी है तुम्हें, जो करंट है वो आएगा E M F over resistance of the coil और one upon R E M F is equal to Faraday law से d phi over d t, मतलब एक कॉयल के लिए होगा, लेकिन इसमें नंबर ऑफ टर्न्स एन है तो एन से मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ जाएगा एन अपॉन आर और यहाँ से d phi over d t, phi की value magnetic field area of cross section लिख दो तो जो करंट जनरेट हो जाएगा वो एन ए बाहर आ जाएगा और रेजिस्टेंस, और यहाँ से d B over d t जो मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है उसकी वैल्यू मैग्नीट्यूड। तो अब इसी में वैल्यू रख दो, कुछ नहीं, अब इसी में वैल्यू रख दोगे तो प्रॉब्लम क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। तो अगर मैं इसमें वैल्यू रखता हूँ तो देखो क्या आता है, नंबर ऑफ टर्न्स यहाँ पे दिया हुआ है, कितना है नंबर ऑफ टर्न्स यहाँ से, आ, देखो नंबर ऑफ टर्न्स यहाँ से ट्वेंटी है, एरिया यहाँ से ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है, बी केयरफुल टेन की पावर माइनस फोर मीटर, और यहाँ से जो रेजिस्टेंस है वो भी एसआई यूनिट में है हंड्रेड, और यहाँ से number of turn d B over d t one thousand. तो जब इसको तुम सॉल्व करोगे तो यहाँ से दो जीरो ये ख़त्म हो गया है, और यहाँ से ट्वेंटी फाइव और यहाँ जाएगा fifty, twenty five multiplied by two fifty, और यहाँ से फाइव हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस फोर, तो फाइव हंड्रेड टेन, टेन की पावर माइनस फोर, आ, और एक जीरो और यहाँ भी बचा था ना, तो एक जीरो फोर जीरो आएगा। तो अब जो है ज़ीरो इसको सॉल्व करें तो ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर यहाँ से करंट फ्लो होगी, दैट इज सी ऑप्शन अपना सही मैच कर जाता है। Thank you.